लोग पूछता है तो शर्म लगता है, हम क्या बोले, क्या बन रहा है बाबा? हम कहते हैं कि आप क्या बनवा रहे हैं? मस्जिद बनवा रहे हैं। और लास्ट में हम मिलने वाले हैं नीतीश जी से और कहेंगे यही कि आप छोड़ दिया जाए कृपया करके वो काम। दुर्गा पूजा से जो 22 तारीख से जो काम बंद है, जो बंद है, लेकिन किसी का बात ही नहीं मान रहा है। ये एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ऐसा है, हमको समझ में नहीं आ रहा है सरकार इसको रखे हुए है क्यों।
उनका नाम है सुरेंद्र मेहता जी। वो इस काम को करीबन सालों वर्ष ऊपर हो गया, वो लटका के रखे हैं।
तो आप देख रहे हैं SSI Tube, मैं देवेंद्र सिंह लड्डू। इस वक्त हम है शक्तिपीठ श्री श्री Badi Patan Devi में, पटना सिटी में है। मंदिर है, तमाम भक्त लोग आ रहे हैं, दर्शन करने के लिए आ रहे हैं, प्रसाद चढ़ाने के लिए आ रहे हैं। लेकिन जब इस मंदिर का निर्माण की बात अगर आप चर्चा चलाएंगे तो काफ़ी मज़ेदार बातें आ रही है। 2022 में बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar जी आते हैं इस मंदिर में, नवरात्र का समय में आते हैं, तो कुछ इस मंदिर में निर्माण कराने की बात होती है। यहाँ के जो महंत हैं उनसे जब जानकारी लिया गया कि इसमें क्या करना है, तो महंत ने बताया था कि इनका गर्भगृह जो निर्माण है, क्योंकि जब आप अंदर का दृश्य आइएगा तो माता रानी अभी भी बाहर है, एक भव्य रूप से गर्भगृह का निर्माण कराना है ताकि माता रानी को वहीं पर विस्थापित किया जाएगा। लेकिन 2022 से लेकर अभी आप देखिएगा तो 2024 के अंतराल में लगभग दो वर्ष हो जाने का है, अभी भी उस स्थान पर नहीं गई है। क्या वजह हो सकता है? वैसे पौने आठ करोड़ रुपया का ये बजट है, Nitish kumar जी ने आए, उसके बाद तमाम बड़े-बड़े अधिकारी आए थे यहाँ, नक्शा लेकर आए, तमाम तरह का जो निर्माण कार्य जो होती है उस तरह का सुचारू रूप चलाने के लिए काफ़ी खुश हो गए थे, लेकिन न जाने किसका ग्रहण लग गया है। ये दो वर्षों में अभी भी गर्भगृह का निर्माण नहीं हुआ है। प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को जब देखिएगा तो प्राण प्रतिष्ठा का जब पहले ही घोषणा हुई थी, लेकिन हाँ ठीक 22 जनवरी को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रामलला का दर्शन के साथ में तमाम भक्तों के लिए खोल दिया गया। लेकिन फिर अभी इस शक्तिपीठ Badi Patan Devi का निर्माण क्यों रुका है? हम इस पूरे मामले में यहाँ के जो महंत हैं उनसे बात कर रहे बाबा, तमाम लोग जो भी भक्त हैं वो आशा ले ले रखे हैं कि अभी तक गर्भ निर्माण जो है माता रानी को शिफ्ट नहीं किया गया, क्या कारण हो सकता है, दोषी कौन है इसमें?
जय जय। देखिए, इसमें दोषी क्या कहे, नीतीश जी तो कहे थे कि 2022 में कि अगले बार नवरात्र में जो आएंगे उसी में दर्शन करेंगे। अब हमको उसके बाद यहाँ से जाने के बाद वो पौने आठ करोड़ रुपया दे भी दिए डीएम को। देने के बाद सब कुछ प्रक्रिया हुआ, साढ़े सात महीना हो गया, किसी प्रकार का कोई इस पर कार्रवाई नहीं हुआ। कभी इंजीनियर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर आवे, घूम करके चल जाए, इसको तोड़ेंगे, इसको तोड़ेंगे, वैसे तोड़ेंगे, वैसे खाली कह करके चल जाए। हम कहें कि देखिए, भगवती का स्थान पहले बनेगा तभी कुछ बनेगा। पहले माँ जो सारा में है वो पहले अपने स्थान पर चली जाए, उसके बाद भी कोई, उसी के बाद भी कोई कार्यक्रम हो। हमको ये समझ में नहीं आ रहा है आज तक कि कोई भी चीज़ जो निर्माण होता है तो निर्माण से पहले उसका नक्शा बनता है, नक्शा का प्रारूप तैयार होता है, इसको तिरसठ फीट ऊंचाई ले जाना है, उसका कैसे क्या प्रारूप होगा। हम जैसे पहले बनवा रहे थे तो उसका लगा हुआ है। अब हमको लोग पूछता है तो शर्म लगता है, हम क्या बोल रहे हैं, क्या बन रहा है बाबा। हम कहते हैं कि आप क्या बनवा रहे हैं, मस्जिद बनवा रहे हैं कि देवालय बना रहे हैं कि मंदिर बना रहे हैं कि गुरुद्वारा बना रहे हैं, उसका कोई आप प्रारूप तैयार करके दीजिए, यहाँ पर रखिए, चारों तरफ पोस्टर साटिए। किसी प्रकार का कहते कहते हम थक गए। उसके बाद डीएम साहब भी बहुत तरह का, एसडीओ साहिबा भी जो है एक बार नक्शा वो लेकर के आया, वो वहाँ पर सब साइन भी किया। इतना तक करने के बाद एसडीओ साहब साहिबा कहें कि तीन दिन के अंदर इसको नक्शा को तैयार कीजिए और काम शुरू कीजिए। लेकिन किसी का बात ही नहीं मान रहा है। ये एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ऐसा है, हमको समझ में नहीं आ रहा है सरकार इसको रखे हुए है क्यों, क्यों सरकार रखे हुए इतना जब पैसा नहीं है। आप सबसे पहले देखिए मंदिर का निर्माण को, जो निर्माण हम करा चुके हैं उसी में केवल भीतर जो है ये पत्थर लगाया है और कोई काम नहीं किया है। अभी हाल फिलहाल में आया था दस पंद्रह दिन पहले एक किमारी वाले के लिए, दरवाज दरवाजे के लिए वो आकर के हमसे पसंद करवाया कि कैसा प, आप पसंद कीजिए बाबा। हम देखिए काम फिर बुझाता है, शुरू होगा। तीन को कमारी लगना था। जब उतर कमारी के लिए जब पसंद हम किया, उसके बाद पंद्रह बीस दिन हो गया, हम उसके बाद फ़ोन किए फिर दोबारा वो हमारे पास भेजा कि ये पसंद है ना बाबा? हम कि हाँ ये पसंद है, बनाओ, बनाइए। आप ऑर्डर किया, क्या कि कहाँ को बनाएँगे बाबा? ऑर्डर मिलेगा तब ना, हमको कुछ लिखित मिलेगा तब ना, कुछ देता ही नहीं है।
तो ऑर्डर कौन देगा?
एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, जैसे मान लीजिए कि ठेकेदार ठेकेदार को दे दिया, ठेका ले लिया, वो अथी भरा, उसको ठेका में निकला। अब उसको बनाना है, जैसे मंदिर का पूरा स्ट्रक्चर जो है, एक करोड़ बानवे लाख में दिया, एक ठेकेदार ले लिया। अब वो ठेकेदार को इतना भी पावर नहीं है कि पत्थर अपने से चूज करे, किसको रखना है वो भी स्कूटी में करेगा तभी होगा। ये कहाँ का रीत है? हमको ये समझ में नहीं आता है कि उसको क्यों रखे हुए है। इतना घपलेबाज है, इतना गड़बड़ कर रहा है, इतना बदनामी हो रही है, सब जगह सबका सबको बदनाम कर रहा है कि हम किसी को नहीं जानते हैं, किसी से डर नहीं है, यही बात है।
इस पूरे मामले में मुख्यमंत्री जी को आप पत्र लिखे या किसी संज्ञान में लिए कि नहीं?
जी हम एक बार मिले थे उनसे, एक बार मिले थे तो हम देखे कि छः महीना उसका नौकरी बचा हुआ है, रिटायर करने वाला है, कि हम कहे कि आगे कोई स्टेप नहीं हम ले कि ताकि उसको हर मंदिर बन रहा है, हम किसी का नौकरी के पर काहे के लिए आफत है, वो जिंदगी भर बाल बच्चा उसका माने हमको कोसेगा।
हाँ।
हम चाहते हैं कि खुशी खुशी सब काम करा दे, कुछ भी, और तुमको जो करना है, खाना है, क्या करना है तुम करो ना भाई, इसमें कोई रोक है, काम तुम तेजी में लगाओ। तो काम ही नहीं, इतनी नहीं, चौथा महीने, चौथा महीना हो रहा है। दुर्गा पूजा से जो 22 तारीख से जो काम बंद है, जो बंद है
ये 2022 से शुरुआत हुआ था, मुख्यमंत्री जी जो किए थे।
2022 से शुरू जी, 22 में नवरात्र में जो आए थे अष्टमी के रोज, तो कहे कि हमसे कहे कि बाबा सबको कुछ बोलते हैं, हमको कुछ बोलने नहीं करते हैं। मुझे क्या बोले सर, भगवती जो है वो सारा में है और इससे बड़ा और क्या सकता है। तो तुरंत डीएम को बुलाया और कहे कि देखिए अगले बार नवरात्र में हम उसी में दर्शन करेंगे। और जाके एक डेढ़ महीने के अंदर उन्होंने सारे विधायक फंड से पैसा लेकर के पौने आठ करोड़ रुपया उनको मिल गया। अब कहाँ से देरी हो रहा है, क्यों देरी हो, जब पैसा भी मिल गया है, सब कुछ है ही, तब तो क्यों कर रहा है, हमको समझ में नहीं आ रहा है। ये एग्जीक्यूटिव जो है यही यही मिला हुआ है, नाम उसका क्या कहें, हमको शर्म लगता है, उसका नाम भी लेने में हमको अथी लगता है।
आप चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द होने।
अरे काम जल्द से जल्द, भगवती वो सारा में कब तक रहेगी, और नहीं तो छोड़िए, बंद करवाइए, बंद कराइए कि नहीं अथी होगा। हम तो अब लास्ट में हम मिलने वाले हैं नीतीश जी से और कहेंगे यही कि आप छोड़ दिया जाए कृपया करके वो काम, अब मंदिर अपना लगाएगा अब चंदा से। अब बताइए ना, भीतर आस, आसन जो बनाया है तीस लाख में दिया कि पैंतीस लाख में किसी को दिया है, बन गए। वो भी उसी का जूनियर को भेजा है पत्थर लाने के लिए, पत्थर उसका जूनियर लाया, सब कुछ ले आया, वो ठेकेदार को मिला, वो ठेकेदार बनवा दिया। अब बनाने के बाद पूर्ण कंप्लीट नहीं है, वो भी पूर्ण कंप्लीट नहीं है, पत्थर भी बाकी है। अब वो कह रहा है कि उसको टेंडर को कैंसिल करेंगे, हम चंदा के पैसा से बनाएंगे। हम क्या चंदा मांगेंगे? अरे भाई, जब सरकार पैसा दी है, वो खर्च हुआ नहीं है, तो फिर चंदा का क्या बात यहाँ सवाल होता है। हमको ये समझ में नहीं आता है कि कहाँ से लीक हो रहा है, क्या हो रहा है, हम समझ से पड़े हैं। हम सब जगह जा कर के देख लिए, डीएम से भी भेंट के बहुत ज़्यादा, वो भी जा कर के फटकार लगाती है, एस डी ओ मैडम भी बहुत ज़्यादा फटकार है। उसके बाद सीनियर जो इनसे सीनियर अफसर थे उनके पास गए, फिर जो इनके सबसे बड़े अफसर हैं जो इस विभाग का, उनके पास भी गए। वो मीटिंग करके सबको बुला कर करके हम कि एक बार चल के आप देख लीजिए क्या स्थिति है, सब पता चल जाएगा।
चलिए अंदर है, अंदर का दिखला देते हैं ये दृश्य। ये दृश्य है, ये दृश्य है, ये माता रानी यहाँ स्थापित होने वाले हैं, लेकिन अभी भी रुका हुआ है। और ये खुद पीड़ा बतला रहे हैं कि किस तरह अधिकारियों का लापरवाही सामने नजर आ रहा है। हम जिस स्थान पर है गर्भगृह है, और मैं बार-बार यहाँ पर आता हूँ तो एक, एक सपना हमें भी था कि कम से कम माता रानी इस दरबार में आए ताकि लोग दर्शन करें। दूर दूर से लोग आते हैं, इनका एक आस्था का केंद्र है, आस्था का महत्व है। अपने देश के लोग भी आते हैं, अपने देश के जो बाहर के रहने वाले हैं उनको एक शक्तिपीठ में एक, एक काफी शक्ति है।
बोल रहे थे कि ये काम जो अभी जो मिला है कार्यपालक अभियंता को, उनका नाम है सुरेंद्र मेहता जी, वो इस काम को करीबन सालों वर्ष ऊपर हो गया, वो लटका के रखे हैं। वो काम को आगे प्रगति की ओर ये ले जाना नहीं चाहते हैं, कभी कुछ कभी कुछ। अभी ज्ञात हुआ है मुझे कि वो करीबन नौ वर्षों से इस पटने में ही कार्यरत इसी विभाग में है, एक ही जगह। किन्हीं अफसर का तीन साल ढाई साल से ज़्यादा लोग रहते नहीं। अभी हाल ही इनका प्रमोशन हुआ है, ये एग्जीक्यूटिव से ये ना ये बन, ये जाएंगे ऊपर जाएंगे, तभी वो फिर क्या लालच है कि ये इसी पद पर ये अटके हैं और माँ का कार्य में हमेशा बाधित करना इनका लक्ष्य देखा गया है।
ये है श्री श्री Badi Patan Devi शक्तिपीठ के पुरोहित है श्री विजय महंत विजय शंकर गिरी जी। अपनी आह ये कह रहे हैं तो इनको खुद शर्म लग रहा है। जिस तरह बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने पौने आठ करोड़ रुपए की लागत से जो माता रानी अभी भी आप आएंगे दर्शन करने के लिए तो बाहर ही है, इनका अभी भी जो गर्भगृह जो निर्माण होना था वो अभी तक बाहर बाट जो रहे हैं। सुन लीजिए बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar जी, आपसे ऊपर भी कोई अधिकारी है कि आपको बात को भी अवहेलना किया जाता है और वो अवहेलना अवहेलना कर रहे हैं एग्जीक्यूटिव इंजीनियर साहब, वो अपने आप को आपके बिहार के मुख्यमंत्री से भी बहुत बड़े सोच रहे हैं, समझ रहे हैं। माता रानी देख रही है। वैसे भी बाबा ने तमाम चीज़ों से स्पष्ट अवगत करवाए हैं और मैं ही प्रार्थना कर रहा हूँ बिहार सरकार के बड़े-बड़े इंजीनियर, बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar जी से इस चीज़ को संज्ञान में लेकर त्वरित कार्रवाई करे कि जिस तरह माता रानी को बाहर छोड़कर गर्भगृह का निर्माण जो होना था वो रुक गया है। क्या मंशा है ये तो आने वाला समय ही बताएगा। SSI Tube आप देखते रहिए। जय हिंद।